हेलो फ्रेंड, स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, अगर आपको भी अपने फ़ोन में text massage को छुपाना है यानी हाइड करना है तो आप कैसे कर सकते हैं। जो आपके मोबाइल नंबर पे एसएमएस आता है तो आप उसको कैसे हाइड कर सकते हैं यानी कैसे छुपा सकते हैं। तो मेरे वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए, क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताने वाला हूं। तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक मेरे चैनल के आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं। तो सबसे पहले अपने फ़ोन में एसएमएस ऐप को ओपन कर लेना है। एसएमएस ऐप को ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर जितना एसएमएस आया होगा आपके मोबाइल नंबर पे तो यहाँ पर शो हो जाएगा। तो आप जिस एसएमएस या मैसेज को हाइड करना है तो उसके ऊपर थोड़ा सा लॉन्ग प्रेस इस तरह से कर देना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद ऊपर में चार आइकन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर एक आइकन देखने को मिल जाएगा तीर का, तो हम लोग इस आइकन पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद ये मैसेज हाइड हो गया यानी छुप गया। तो हम लोग जिस मैसेज को हाइड किए हैं तो उसको कैसे देखेंगे, तो इधर देखने को मिल जाएगा थ्री लाइन का आइकन। तो हम लोग थ्री लाइन वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। थ्री लाइन वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर archive का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो हम लोग archive वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। archive वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद हम लोग अपने फ़ोन में जितने एसएमएस को हाइड किए हैं यहाँ पर सब शो हो जाएगा। तो हम लोग अभी अभी इस एसएमएस को हाइड किए थे, तो हम लोग इस तरह से अपने एसएमएस को हाइड कर सकते हैं, हमारे अलावा कोई दूसरा नहीं देख पाएगा। तो हम लोग इस तरह से अपने एसएमएस को हाइड कर सकते हैं यानी छुपा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, मैं वीडियो को यहीं पर ख़त्म करता हूं। आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के पास शेयर करें। चलिए मिलते हैं एक अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।